उत्तर प्रदेश की सबसे रहस्यमयी और ऐतिहासिक जगह है, जिन्हें देखकर वैज्ञानिकों के भी होश उड़ गए। नंबर एक, कंस फोर्ट। कृष्ण नगरी यानी मथुरा में तो एक से एक मशहूर और पवित्र जगह है। उन्हीं में से एक भगवान कृष्ण के मामा कंस को समर्पित कंस किला ऐतिहासिक रूप से बेहद ही महत्व रखता है। महाभारत काल में यह किला पांडवों के लिए एक रेस्ट हाउस हुआ करता था, जो आज भी काफी ज्यादा मशहूर है और हजारों लोग यहाँ पर इस किले की सुंदरता देखने आते हैं। ये किला काफी ज्यादा रहस्यमयी भी है। नंबर दो, सारनाथ। काशी या कहें तो वाराणसी से लगभग 10 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद यह एक विश्व प्रसिद्ध तीर्थ स्थल होने के साथ साथ एक ऐतिहासिक जगह भी है। ज्ञान प्राप्त करने के बाद भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश इसी स्थान पर दिया था। इसके अलावा यह जगह अशोक सारनाथ स्तंभ के लिए भी बेहद ही फेमस है, जो काफी ज्यादा बढ़िया है। नंबर तीन, फतेहपुर सीकरी फोर्ट। आगरा से लगभग 40 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद फतेहपुर सीकरी एक ऐतिहासिक शहर है, जिसका निर्माण मुगल बादशाह अकबर ने करवाया था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अकबर ने सीकरी को अपनी राजधानी के रूप में बनाने का तय किया था। महल में मौजूद बुलंद दरवाजा सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि विश्व भर में फेमस है। इसके अंदर कई फेमस और पवित्र दरगाहें भी मौजूद हैं। साथ ही साथ इस किले से जुड़े कई रहस्य भी है जो हर किसी को हैरान करते हैं। नंबर चार, कैसरबाग पैलेस। उत्तर प्रदेश की राजधानी और नवाबों की शहर लखनऊ में मौजूद है। कैसरबाग पैलेस लगभग 1845 में अवध के नवाब वाजिद अली शाह द्वारा निर्मित यह उत्तर प्रदेश के इतिहास में बेहद ही महत्व रखता है। कहा जाता है कि यह नवाब का ड्रीम प्रोजेक्ट था। देश की आजादी में भी इस महल की भूमिका को आज भी याद किया जाता है। नंबर पांच, जामा मस्जिद। जी नहीं, दिल्ली में मौजूद जामा मस्जिद के बारे में नहीं, बल्कि आगरा में मौजूद जामा मस्जिद के बारे में जिक्र हो रहा है। लगभग 1645 में निर्मित जामा मस्जिद शाहजहां की बेटी और शहजादी जहां आरम बेगम को समर्पित है। यह मीनार रहित ढांचे और विशेष प्रकार के गुंबद के लिए दुनिया भर में फेमस है। जामा मस्जिद खूबसूरत नक्काशी और रंगीन फूलों से सजी हुई है। नंबर छह, वृंदावन टेम्पल। उत्तर प्रदेश के मथुरा जिले में मौजूद वृंदावन में एक ऐसा मंदिर है जो अपने आप ही खुलता है और बंद होता है। इस मंदिर को रंग महल के नाम से जाना जाता है। मान्यता है कि निधिवन परिसर में स्थित रंग महल में भगवान श्री कृष्ण रात्रि में शयन करते हैं। मंदिर में हर रोज प्रसाद के तौर पर माखन मिश्री रखी जाती है। इसके अलावा भगवान कृष्ण के सोने के लिए पलंग भी रखी जाती है। सुबह जब मंदिर खोला जाता है तो ऐसा लगता है कि इस बिस्तर पर कोई सोया था और प्रसाद भी ग्रहण किया है।